Sanjay Singh, Aam Aadmi Party सांसद Sanjay Singh हमारे साथ जुड़ गए हैं। संजय जी, India TV पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। संजय जी, Aam Aadmi Party ने बड़ा
जी नमस्कार, आपके दर्शकों को नमस्कार।
नमस्कार संजय जी, बहुत गंभीर आरोप लग रहा है, आ, ये कहा जा रहा है कि arvind kejriwal जी की जान को खतरा है, ऐसा क्यों कहा जा रहा है?
देखिए, जो भी डायबिटिक होते हैं, जो भी शुगर के मरीज होते हैं, लंबे समय से जो भी शुगर के मरीज हों, अगर आप उनसे पूछेंगे तो आवाज ही को कर रही है, इसको प्लीज ठीक करवा दीजिए।
पीसीआर जरा देख लें।
हेलो
संजय जी, अब आवाज क्लियर आ रही है?
हाँ, तो इसमें अगर कोई जी जी आवाज आ रही है, लेकिन फिर थोड़ा पलट के इको हो रही है आवाज। मैं, मैं अपनी बात पूरी करता हूं।
जी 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 बोलें।
तो उसमें अगर आपको इंसुलिन दी जा रही हो और इंसुलिन मिलना बंद हो जाए तो वो किसी भी व्यक्ति के लिए जानलेवा हो सकता है। उसके जीवन के साथ खिलवाड़ है, उसकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ है। और इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि अगर इतनी सारी दलीलें ईडी के तरफ से और, अ, अ, तिहाड़ जेल की तरफ से झूठी बेबुनियाद arvind kejriwal के डाइट को लेकर बनाई जा रही है, तो ये गहरी साजिश का हिस्सा है। और ये इंसुलिन ना देना, मैं समझता हूं कि उनके जीवन के साथ खिलवाड़ करने की कार्रवाई है। और मुझे बड़ा अफसोस भी हुआ क्योंकि देश के गृह मंत्री भी डायबिटिक हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के वो भी डायबिटिक हैं, लेकिन कल से मैं देख रहा हूं कि लगातार बीजेपी के लोग मजाक उड़ा रहे हैं। उनके तो मन में ऐसी कामना है कि भाई इनका जीवन जाता हो तो जाए, इनको दवा ना मिले तो ठीक है, लेकिन हम तो ऐसे मौके पर भी मजे लेंगे। मुझे लगता है ये ठीक नहीं है। राजनीति का स्तर इतने नीचे तक नहीं जाना चाहिए कि अगर आज एक निर्वाचित मुख्यमंत्री को आपने पकड़ के जेल में डाल दिया, उसके बाद उनकी दवाएं बंद कर दो आप, उनका इंसुलिन बंद कर दो, उनके, उनके डाइट को लेकर झूठी खबरें आप प्रचारित करें, तो ये तो बड़ी अजीब बात है जो, और इसीलिए मैं हम कह रहे हैं कि ये एक गहरी साजिश का हिस्सा है और जो kejriwal जी के साथ तिहाड़ में हो रहा है।
संजय जी, कोर्ट में आज जेल अथॉरिटी ने कहा कि आ, आ, kejriwal जी को फिलहाल इंसुलिन की जरूरत है ही नहीं, इंसुलिन लेने की वजह से उनका शुगर लेवल कम होने का खतरा बन रहा है, ये जेल प्रशासन की ओर से कोर्ट में कहा गया।
देश के देखिए, देश के जितने पत्रकार arvind kejriwal जी को जानते होंगे, तमाम वरिष्ठ पत्रकार जानते होंगे, जितने रिपोर्टर्स उनको जानते होंगे जो Aam Aadmi Party कवर करते हैं या India TV के भी जो रिपोर्टर होंगे, उन सबसे भी अगर आप जानकारी लेंगे या कभी रैलियों में, सभाओं में arvind kejriwal जी गए हैं, कहीं रुक के लंच किया है, तो सारे लोग इस बात को जानते हैं कि arvind kejriwal इंसुलिन लेते हैं। वो अपनी शुगर की बीमारी के लिए दस-दस दिन तक इलाज कराने के लिए गए, नेचुरोपैथी सेंटर में गए हैं, कभी किसी हॉस्पिटल में गए हैं, तो उनकी कोई बीमारी आज की नहीं है ये, और इंसुलिन कोई आज से नहीं ले रहे हैं, लंबे समय से वो इंसुलिन ले रहे हैं। तो इंसुलिन बंद करना, किसी भी डायबिटिक पेशेंट से आप पूछेंगी, किसी भी डॉक्टर से आप पूछेंगी, ये जानलेवा हो सकता है, किसी की जिंदगी के साथ खिलवाड़ हो सकता है, उसका जीवन जा सकता है अगर उसको समय पे शुगर की दवा ना मिले और उनको इलाज ना मिले। अब मैं आपको बस एक छोटा सा डाटा पढ़ के आपके दर्शकों के लिए बता देता हूं, क्योंकि ये झूठ जो प्रचारित किया जा, जा रहा है वो आपके सामने आ जाए। 12 अप्रैल को arvind kejriwal की शुगर थी 320, 13 अप्रैल को arvind kejriwal की शुगर थी ती-, 270, 14 अप्रैल को arvind kejriwal की शुगर थी 300, 15 अप्रैल को arvind kejriwal की शुगर थी 300, 16 अप्रैल को arvind kejriwal की शुगर थी 250 और 17 अप्रैल को उनकी शुगर थी दो सौ सत्तर, सॉरी दो सौ अस्सी। आप मुझे बताइए, क्या इसके बाद जब हाई शुगर हो रही है तो क्या इसके बाद उनको इंसुलिन नहीं मिलना चाहिए?
नहीं, आ, आप बात तो बिल्कुल संजय जी ठीक कह रहे हैं, लेकिन इसके ठीक उलट अगर मैं जेल अथॉरिटी की बात करूं तो वे कह रहे हैं कि Kejriwal को जेल में जब लाया गया था उस वक्त वो इंसुलिन ले रहे थे, लेकिन बाद में उन्होंने खुद इंसुलिन लेनी बंद कर दी।
इंसुलिन जो उनके जीवन के लिए जरूरी है, जिसका वो इस्तेमाल, अरे ये तो जेल के डॉक्टर देखेंगे ना। जेल के डॉक्टर, जब आप जेल में चले जाते हैं तो वहां पे जो डॉक्टर होते हैं वो आपकी शुगर देखते हैं, वो आपका इलाज करते हैं, उनको जरूरी लगता है तो आपको दूसरे हॉस्पिटल्स में भी भेजते हैं। मैं रह चुका हूं और मैं खुद 6 साल से शुगर का पेशेंट हूं, तो मैं आपको बता सकता हूं कि मुझे खुद जेबी, जीबी पंत हॉस्पिटल में भेजा गया था, एम्स में भेजा गया था मुझे, वहां के डॉक्टरों ने देखा था। आज आप बताइए, एम्स की मेडिकल डाइट दिखा रहे थे, मतलब आप, आप समझ सकती हैं कितना, कितना घोर लापरवाही पूर्ण और कितनी गहरी साजिश है ये। एम्स में arvind kejriwal जी को दिखाया नहीं गया, डॉक्टर से, डाइटिशियन से उन्होंने कंसल्ट नहीं किया, उनका वजन नहीं किया गया, उनका मसल नहीं लिया गया, क्या उनकी मेडिकल हिस्ट्री है देखी नहीं गई, और कह रहे हैं कि एम्स के डॉक्टर ने लिखा है कि ये खाना चाहिए, ये नहीं खाना चाहिए। अरे भाई हद हो गई, आपने एक आदमी को, डाइटिशियन को दिखाया ही नहीं, आपने डॉक्टर को दिखाए बगैर उसकी मेडिकल डाइट बनवा ली। जिस डॉक्टर ने लिखा है, मैं तो बड़ा मतलब आश्चर्यचकित हूं कि एम्स का कोई डॉक्टर ऐसे लिख कैसे सकता है? किसी मरीज को देखे बगैर, उसकी मेडिकल हिस्ट्री जाने बगैर, किस चीज को खाने से उसको एलर्जी है नहीं है ये जाने बगैर, उसका वजन लिए बगैर, उसकी मसल लिए बगैर, आप कैसे उसकी मेडिकल डाइट लिख सकती है?
लेकिन जो संजय जी, आप जो बात कह रहे हैं उसमें कोई दो राय नहीं, और शुगर पेशेंट्स के लिए इंसुलिन लेना या उनकी एक डाइट फॉलो करना और कितने इंटरवल पे खाना खाना ज़रूरी होता है, इस बारे में जानकारी मुझे भी है।
आप बताइए ना, तो क्या ये साजिश का हिस्सा नहीं है? एम्स,
लेकिन जो बात जेल प्रशासन कह रहा है, जो कोर्ट में कह रहे हैं कि तिहाड़ के अधिकारी है, कह रहे हैं कि दो डॉक्टर दिन में तीन बार शुगर चेक कर रहे हैं, यानी कि दिन में तीन तीन बार अगर मेडिकल चेकअप हो रहा है तो उसके बाद फिर ऐसी स्थिति क्यों पैदा हो रही है?
यही तो मैं जानना चाहता हूं कि अगर दिन में अब मैं तो आपको पढ़ के बता दिया, इसमें से अगर कोई झूठ हो तो जेल प्रशासन से पूछ लीजिएगा कि Sanjay Singh ने एक मेडिकल चार्ट पढ़ के हम लोगों के चैनल पे बताया, वो सही है या गलत है, इसका खंडन कर दे, आपके सामने खंडन कर दे। और 320 की अगर शुगर है उसको कंट्रोल करने के लिए इंसुलिन देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए? जो आदमी चौवन यूनिट, 54 यूनिट अगर वो इंसुलिन ले रहा है और आपने उसकी इंसुलिन बंद कर दी तो उसकी जिंदगी के साथ आप खिलवाड़ कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? तो अभी ये मान लेना कि जेल प्रशासन जो कह रहा है वही सब कुछ सच है, और जेल प्रशासन किसके दबाव में ये बात कह रहा है, कहां से वो ये बातें अपनी तरफ से लेके आ रहा है, ये जांच का विषय है।
ईडी ईडी भी ईडी भी एक बात कह रही है संजय जी।
कौन लोग ऊपर आका बैठे हुए हैं उनके, वो समझा जा सकता है।
जी आ, संजय जी, ईडी भी एक बात कह रही है। ईडी ने कहा कि घर के खाने की वजह से arvind kejriwal का वजन बढ़ रहा है। वो ये कह रहे हैं कि आ, आलू खा रहे हैं, पूरी खा रहे हैं। आप खुद कह रहे हैं कि आपको छह साल से शुगर की परेशानी, आप भी जानते होंगे, आलू हो, आम हो या कुछ भी मीठा खाना हो, फिर चाहे वो फ्रूट ही क्यों ना हो, फ्रुक्टोज भी खतरनाक हो जाता है आ, किसी भी डायबिटिक पेशेंट के लिए। तो क्या arvind kejriwal जी ये डाइट ले रहे हैं?
अच्छा, पहले ये एक चीज ये बताइए, जेल के अंदर कोई भी खाना जाता है वो खाना चेक होता है ना? चेक होता है कि बगैर चेक हो ही जाता है? चेक होता है। खाना जेल के अथॉरिटी देखते हैं, उसके बाद वो खाना जाता है। मुझे तो यहां तक पता चला है कि Kejriwal जी के खाने को पहले टेस्ट किया जाता है, उसके थोड़ी देर बाद वो खाना उनको दिया जाता है। तो अगर जो खाना जेल के अधिकारी चेक करके उनको दे रहे हैं वो खाना सही है कि गलत है, ये देखना तो जेल के अधिकारी का काम है। ईडी कहां से टपक पड़ी इसमें? ईडी का क्या रोल है? ईडी का रोल है जिस चीज की वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं वो करें। arvind kejriwal को क्या खाना मिलता है नहीं मिलता है वो जेल अथॉरिटी तय तय करती है, और जेल के अधिकारियों के माध्यम से खाना उनके पास पहुंचता है। तो अपने ही अपने ही बात में कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं। भाई, जो खाना जेल के अधिकारियों की जांच के बाद Kejriwal जी के पास पहुंच रहा है तो वो खाना तो वहां के डॉक्टर देखते होंगे, वहां के अधिकारी देखते होंगे, तब उनके पास जा रहा है ना।
नहीं संजय जी, मुझे एक बात बताएं कि arvind kejriwal जी को घर का खाना दिया जा रहा है या वो जेल मैनुअल में जो लिखा है वो खाना उन्हें जेल अथॉरिटी प्रोवाइड करा रही है?
तो मैंने तो जेल का खाना भी खाया है, मुझे क्यों आलू की सब्जी देते थे? अच्छा, मुझे, मुझे एक से, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, मैं तो जेल में था ना, मुझे रोज आलू की सब्जी क्यों देते थे जेल वाले?
सर
मैं बोलूं इसको बाहर आके, अच्छा नहीं लगता ये सब बातें। इसीलिए मैं कह रहा हूं बीजेपी राजनीति के स्तर को न्यूनतम लेके जा रही है, बहुत नीचे स्तर तक लेके जा रही है।
नहीं बोलना चाहिए संजय जी।
इसीलिए मैं कह रहा हूं कि kejriwal जी के खिलाफ साजिश हो रही। मुझे तो मेडिकल डाइट लिखी हुई थी, एक दिन का दिखा दीजिए जो मेडिकल डाइट के हिसाब से मुझे जेल अथॉरिटी ने खाना प्रोवाइड किया, एक दिन का। मैं आपके चैनल पे चैलेंज कर रहा हूं, एक सिंगल डे, सिंगल डे का खाली अगर दिखा दीजिए जो मेडिकल डाइट मुझे एम्स ने लिखा था, आईएलबीएस के डॉक्टर सरीन ने लिखा था, जीबी पंत ने लिखा था, तीन तीन जगह से मेरी मेडिकल डाइट लिखी गई। उस मेडिकल डाइट के हिसाब से मुझे जेल का प्रशासन खाना उपलब्ध करा रहा था। एक बार खाली कैमरे पे कहलवा दीजिए इस बात को, इसका रिकॉर्ड दिखलवा दीजिए।
मैं संजय जी अंतिम प्रश्न आपसे पूछ रही हूँ, क्या
इसलिए बातें करूंगा, बातें खोलूंगा तो बहुत दूर तक जाएगी। मैं तो, मैं तो जेल के अधिकारियों का फिर भी धन्यवाद देता हूं,
नहीं नहीं बोले संजय जी, इसलिए तो हमने आपको आमंत्रित किया है। मैं संजय जी, मैं तो इसलिए मैंने आपको आमंत्रित किया है कि आप, आप बोलें और क्या कमियां हैं उसकी भी पोल खोलें संजय जी।
मैं, मैं फिर भी जेल के अधिकारियों को धन्यवाद देता हूं। तमाम तरह के ऊपर के दबाव में काम करते हैं।
लेकिन एक बात आप क्लियर कर दें फिर से हमारे दर्शकों के लिए कि arvind kejriwal जो डाइट ले रहे हैं वो जेल अथॉरिटी उन्हें मुहैया करा रही है, वो जेल अथॉरिटी किसी डाइट प्लान के अकॉर्डिंग दे रही है या नहीं दे रही है, इसे थोड़ा सा और क्लियर कर दें, या फिर घर से arvind kejriwal जी को खाना मुहैया कराया जा रहा है।
आपको सीधा सीधा आज ही उनका झूठ पकड़ा गया। आपके टीवी चैनल पे जो भी दर्शक पूरे देश में इस बात को सुन रहे होंगे, एम्स की मेडिकल डाइट कोर्ट के सामने दिखाई गई arvind kejriwal को बगैर एम्स के डॉक्टर को दिखाए हुए।
हम्म
आप किसी भी डॉक्टर को अभी बुलाइए और उससे पूछिए कि क्या कोई मेडिकल डाइट किसी मरीज को देखे बगैर, उसकी मेडिकल हिस्ट्री जाने बगैर, उसका वेट और मसल लिए बगैर क्या कोई डाइटिशियन लिख सकता है क्या? किस चीज से उसको खाने में एलर्जी है नहीं है जाने बगैर क्या दुनिया का कोई डॉक्टर या डाइटिशियन लिख सकता है क्या? और क्या अगर मैं ये बात कह रहा हूं तो ये साजिश का हिस्सा है या नहीं है? और आप आलू और पूड़ी कह रही हैं, मैं तो जेल में रह के आया हूं, मैं आपको बता रहा हूं आलू की सब्जी, सोयाबीन की सब्जी रोज मिलती है वहां जेल में, रोज जेल में देते हैं।
हम्म
आपको बताऊंगा तो आपको हंसी आएगी। मुझे जीवी पंत के डॉक्टर ने लिखा कि प्रतिदिन इनको Sanjay Singh को सलाद और वेजिटेबल मिला के एक केजी सलाद और वेजिटेबल मिला के खाना है, यानी दोनों टाइम की सब्जियां और दोनों टाइम का सलाद इनको एक केजी लेना है। जानते हैं उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा कि अब कितनी सब्जी देते थे, कितना मैं खाता था वो तो अलग की बात है। उन्होंने कहा साहब 900 ग्राम तो ये सब्जी खाएंगे दोनों टाइम और 100 ग्राम इनको सलाद मिलेगी। ये सब बातें करते हुए अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन क्योंकि ये सब बातें खुल गई तो आपके सामने बोलना पड़ रहा है।
संजय जी देखिए, 22 तारीख को कोर्ट अपना फैसला सुना ही देगा, लेकिन वाकई में अगर आप जो बातें कह रहे हैं वो 100% सच हैं तो वाकई में बड़ी हैरान कर देने वाली स्थिति है।
मैंने कहा भाई 100 ग्राम में तो एक खीरा भी नहीं आएगा, एक प्याज भी नहीं आएगी।
बहुत शुक्रिया India TV को समय देने के लिए संजय जी, धन्यवाद।
आप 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 मैडम ये खाली पूछिएगा जेल अथॉरिटी से कि मैंने उनको लिखित में शिकायत दी है कि जेल के अंदर जानवरों की तरीके से खाना दिया जा रहा है।
जी।
पूछिएगा Sanjay Singh ने लिखित शिकायत दी है कि नहीं दी है, कैसी रोटी दी जाती।
और फिर तो ये भी पूछना पड़ेगा कि तिहाड़ जेल अथॉरिटी को आलू से इतना प्यार क्यों है।
बाद में सुधार हुआ, मैं मैं ये भी कह रहा हूं बाद में सुधार हुआ।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया संजय जी India TV को समय देने के लिए।
हाँ ये पूछ लीजिएगा आलू से कितना प्यार <laughs> आलू से इतना प्यार क्यों है, ये पूछ लीजिएगा। ये जरूर पूछेगा आलू से इतना प्यार क्यों, दोनों टाइम आलू क्यों खिलाते हैं।
ठीक ठीक, बहुत शुक्रिया संजय जी, समय इतना ही था, बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, नमस्कार।